हई गोटाइज दर आफिन वे निवे वाचिंग ओन डिवांड तो दोस्तों आज वीडियों बात करने वाले iPhone SE 2020 के बारे में जो कि बहुती देर बात लौद लॉंच हुआ है जिसके बारे में बहुती अफू होड़ा की iPhone कुछ इस तरह देखे हैं इस तरह दिखेगा बातर इपार पेले को सब्सक्राइब आपको पर आपके सब्सक्राइब तो मुझे बहुत तरह सब्सक्राइबर की सब्सक्राइबर मेरे को मिल जाएंगे तो आप चैनल पर नहीं जबादेना मेरी नए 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 वीडियो देखने के लिए अभी इसकी स्पेसिफिकेसिन की बात कर सकते हैं और कुछ नहीं रिवीव ले ले थे थोड़ा कैसे कैमरा क सब्सक्राइबर मेरे नहीं कर सकते हैं या फिर टेकनिकल गुरूजी के पास ही नहीं आगर आ गया होगा तो फिर वान बॉक्स या फिर रिवीव भी कर देंगे लेकिन अभी मेरे पास आप मतलब मेरा वीडियो देख रहे हो तो इसके स्पेसिफिके जाल लेंगे थोड़ा रिवीव जाल लेंगे और फीचर फीचर जाल लेंगे और ज्यादा कुछ नहीं है और यह फोन तो मैं पर्चेस नहीं कर सकते हैं इतना पैसा नहीं है मेरे पास लेकिन अगर मेरा आप चैन झाल वाल लेकिन तो चलो बात करते हैं इसकी स्पेसिफिक किसंद की जैसे कि आपको पता है इसका जो डिस्प्लेश साइज वह 4.7 इंच के डिस्प्लेश साइज है जो की रेटीना एचीडी IPS डिस्प्लेश के साथ आ रहा है और अगर में बात कुल बैजल लेस की तो इसके बैजल लेस नहीं ह तो वह भी बहुत अच्छी बात है हमारे लिए और दोस्तों अगर मैं बात कुल से कैमरे की तो कैमरा इसका रेर कैमरा है वो सिंगल कैमरा है तो वह 12 MP है विद 1.4 aperture के साथ मतलब फोटोग्राफी में भी बहुत अच्छा और इसकी थोड़े रिवीव भी देख सकते हो आप आइफोन में आभी में कैमरे के चाहा बात करूँ आइफोन का हर कैमरा अच्छे होता है चाहिए वह आइफोन 5 हो 5S और 6S हो बहुत अब यह तो नया है तो यह नए फीचर के साथ आया होगा और इसके अंदर आपको अगर मैं बोलू फोकस पिक्सल HDR पोट्रेड मोड और 4K आइफोन मुझे तो जरूर खरीदना चाहिए को मुझे भी 4K रिकॉर्डिंग करना बहुत पसंद है मतला सिनोमेटेग्राफी करना भी बहुत अच्छा लगता है और मैं बात को इसके सेल्फी कैमरे की मतला फ्रंट कैमरे की तो 7 मेगा पिक्सल के साथ 2.4 का एपिचर दे बहुत है जो कि बहुत ही अच्छा है मतला पूर्टेट मोड आप बहुत अच्छा कर सकते हो और ज्यादा कुछ नहीं अगर में प्रोसेसर के बाद करो प्रोसेसर बहुत मेन होता है दोस्तों तो इसके अंदरा आपको ए 13 बायोनिक चिप के साथ मुलता है जो कि आइफोन 11 बाद में और आइफोन 11 प्रो मैक्स में भी लगा है मतलब आप समा सकते हो आपको आइफोन 11 प्रो का पुरा एक्सपीरेंस देगा पुरा परफॉर्मेंस देगा थोड़े कम प्राइज में तो आइफोन 11 लेने से अच्छा यह वाला ही ले सकते हो लेकिन अब्न लाउंश सबसे में फीचर दोस्तों आपको पाता थे तो इसमें डूवल सिम है और जैसे कि अगर मैं बात को स्टोरेज की तो इसके अंदर तीन वेरेंट में जो है 64GB 126GB और एक है 256GB जिसके अलग अलग प्राइज भी है प्राइज आपको देर के बाद बताता हो बैटरी की बात करें तो आपको इसके अंदर अट्रस्टों एमेज की बैटरी में जाते एटीन हंड्रेंड एमेज की बैटरी वही सारे कंपनी 5000 एमेज की बैटरी बहुत कम है लेकिन इसके अंदर आपको सकेंड जन्रेशन टेक्च आईडी देखने मिल जाते हैं और इसके अंदर आपको इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग भी है और फाइव वोट चार्जिंग इंक्लूड इंक्लूड इपिए 67 प्रोटेक्शन जो की 30 मिड तक आपका पानी में काम और जाद हो खुछ नी लाइटनिंग करेंटर आपको इसके साथ देखने मिल जाएगा मतलब आपको मैं पुरा अन्बोक्स करेंगे दिखा देता हूं इसमें इसमें दिखा देता हूं और आईक्यू चार्जिंग हैडफोन जैक्ट पह देखने मिल जाएग वह अच्छी ब बता दिया और यह 13 वीडियो प्लेबैक करेंगा मतलब तेरा घंटा वीडियो चलाएगा आपका भी बहुत बड़ी बात है ठीक है अच्छा है मतलब मैं तीन चार पिचार आराम से देख सकता हूं और आप चार पिचार आराम से देख सकते हो फोर के रिगॉर्डिंग के ब अच्छार आरम है वही मोस्त इंपोर्टेंट होता है क्योंकि हमको प्राइस देखने हैं पड़ता है हम मिडल क्लास वालों को तो जैसे कि आपको पता है जो इसका 64GB वाला स्टोर एज वह आपको 42,500 में मिल जाएगा और उसका 128GB वाला स्टोर एज वह आपको 47,000 में मिल ज जरूर देना तो अभी यह रख देता हूं मैं तो दोस्तों अभी में पर्सनल एक्स्पिरेंस के बात करते हूं जिसकि आपको पता कि जो आइफोन के कैमरा होता है जिसकि आगर आपके पास 64MP वाला कैमरा होगा Android में और मेरे पास 12MP वाला होगा या फिर 42MP वाला होगा लेक कि इसका कुछ रिवीव था बस इतना ही बात करना था इसके बार में तो दोस्तों आपको कोई वीडियो का टॉपिक समझ में नहीं आ रहा होगा मतलब कोई दूसरा टॉपिक आइफोन से रिलेटेड या फिर किसी इलेक्ट्रोनिक से रिलेटेड तो मुझे कमेंट में पूरा एक्सपीरेंस करूंगा आपको जरूर बताऊंगा कि उसका क्या है मतलब आपको कोई फोन के बार में नहीं समझ आ रहा होगा कि इसको लेना चाहिए कि नहीं या फिर यह दो फोन को अब्धार करके बता दो वह में सब वीडियो बना दूँगा आगर आपको झाहिए